इस मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए, मेरी रिरिसीपी को ट्राइब कीजिए at मुझेания tis इस त्जाइ ये मटर है तो इसके दाने में ने अलग कर दिये हैं। और ये इस चिलके हैं। अभी मैं इस चिलके से शिशनी चिलके निकाली हून। इस जो प्लास्टिक टैप इप का जो होता है आप देखो। मैंने इसको अलब कर दिया है और ये निकाला है इस से मैं बड़े बनाऊंगी पकोड़े और इसकी चिट्नी भी बनती है बद आज मैं इसके पकोड़े दिखाऊंगे आपको और सबसे पहले मैं दिखाऊंगे किसे छिलते कैसे हैं, ओके तो यह मैंने मटड़ लिया है और इसे मैं छिलके बता रही हूँ कैसे छिलते हैं इसे तो इस पाक से मैं यू दोरूंगी और यह आप देखो यह अलब हो गए और यह देखो यह अलब हो गया ताता अ अधे थोरा सा बस गया है तो रेड़ी लिया है इसके छिलके हैं प्लास्टिक वाले और यह और यह दिखते मैं इस से पकॉड़े कैसे बनाऊगी और मैं इसे कैसे च्छिल तो इसे में रख दे हूं इस पर कई मटर के चिलके के पकॉड़े के लिए पहने लिए मटर का चिलका प्याज बिर्च हल्दी काली मिर्च यह चाट मसाला यह काली जीरे नमक चीनी थोड़ा सा प्यास सका और अद्रक का पेस्ट और यह है चावल का अटा, वेजन और थोड़ा सा मुन्फ्लावर तो चलिए बनाते हैं मटर के चिलके के पकॉड़े पकॉड़े के श longitudinal कि प्यास शुड़ा के चिलकी जार्ट का चिलका मिर्च मिर्च के यहां बाते हैं प्यास प्यास सब का चीनी नमाग जो भी मसाले में सब डाल दे रही हूं इसमें इसमें सब डाल दे रही हूं चावल का अर्टा अचाव पेशन आप अपने अकॉर्डिंग लेजिए मैंने चावल काट आए हां पर चार चमच लिया था इस चमच से चार चमच लिया था और से में बेशन भी वैसे लिया था अब बेशन थोड़ा जादा लिया था तो यहां में बेशन अब अपने हिसाब से डाल दीचिए है कर दो न creatures क्हां कि यहां मैं ले रही हूँ और प्लावड कि सय तो यह मैं प्लावर यह मैं चमच लिया हूं चाहदा हूं कि उसको ट्राइल कैसे है इसको में थे मयषिकrine करेंगे हाथ हוכंचे से बॉश कर लीजिए अ沒事 कि में हाथ ही इसे ज्ला रहे हूँ जे वह तक ही हैं जो схligt है मैं फिर तोडे थोडे करके पानी डालाएग ४ि एकछी जान आएग और मैंने ठोडा विहेचन रखा है साइठ में अगर मुझे लगे तो मैं फिरसे लिले लोगी तो इच्छ 명षू से मैस करते होगी, मिला लोती हूं मैं पानी हो इस चमष से पानी हो वक्तुर मेरें से बदर सबीक, ज्था छोगी हो थै। वक्तुर्दर आपनी दिया उसे हो, जब तक खिसा यूंलाना बेस हैं तो देख पनाते हैं पकोडर जैसा बैटर की जासा बैटर बनता है अगर इसके कमी है तो हम लोग देएंगी अगर इसमें थोड़ी पारी और लगी हुई तो हम लोग पूपर ही देखे नियुक्त और इसे हाथ से ही मिला है तो यह हो गया मेरा बैटर रीटी दिख रहे हो और यहां मैं तेल गरम कर रही हूं तो बनाते हैं पकॉड़े और चाय के साथ इसे सर्फ करें बहुत अच्छा लगीगा ट्राइकर की दिखेंगे पकॉड़े टाल रहे हूं तो थ्यान से इसमें मैंने हरी मिर्च नहीं दिया है तो आपकी च्वाइस है आप यह सकते हो चोटे-चोटे से पकॉड़े बना रहे हूं और इसको थीमी आच में पकाएंगे जिससे अग्दर तक अच्छे से पकें और यह थोगी फ्राउन रंग हो जाए तो अब यह से थोड़ा पकने देते हैं पकाड़े तरफ गोल्डिन ब्राउन हो गए हैं और दूसरी तरफ बाकी है तो मैं जो जो गोल्डिन ब्राउन हो गए थे मैंने उसे बलट दिया है थोड़ा और जो नहीं हुए हैं इसे जो दिया है और इसे आप मैंने इस तरह से बनाया है आप इसकी सबची भी बना सकते हो इस पकोड़े से आप सबची भी बना सकते हो चटनी के साथ सास के साथ चाई के साथ आप इसे enjoy कर सकते हो और अगर आप घर में कुछ नहीं है तो आप इससे सब्ची भी बना सकते हो विकाज हम लोग मटर का चिलका लाते हैं उसे फेक देते हैं तो आप उसे इस तरह से use करके बना सकते हो और इसमें प्लास्टिक टैंप का जो चिलका होता है उसे फेक देना होता है अब बहुआ टाइम पे बहुत सारे मटर होते हैं इतना चिलना पॉसिबल नहीं होता है बटावी सिज्ण का मटर है तो इसलिए मैंने इससे बनाया है यह पन गए मटर के छिल्के के पकॉड